लोग वने कॉर्स क्वेट हो गया ओली एसी एसी हो को सम्प्रेट को मिताए दोने एसी एसी में क्या करवाएगे आपको सर हमको वाइच की विंडों एसी और स्प्लिट एसी की वाइन करवाएगे एक वर्ड है PCB जो विंडों भी आता है सब्सक्राइब करने के लिए उसी पाइप पे जाए जहां परीजिंग करनी है उसके बगल या और बगलना जाए और मतलब समान को नुक्सान न पहुंचे और मैं इससुआई नाम है आपका सुरज कुमार सलॉव पार्काश कहां से आयो हैए तो यूपी से कहां से आयो अच्छा तो सब्सक्राइब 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 में वियर मैं मतलब यह कंफर्म होता आ कि हमारा कंपरेसर सही पंपिंग कर रहा कि नहीं कर रहा है उसको हम स्प्कूल बंद करेंगे वसको और डिस्चार्ज लाइन से प्रेशा डालेंगे अ Death से बाद है उसके बाद डिस्चार्ज लाइन से 20Mез कंशिंग दॉसीं ड़पना किया करणा है अब एक फुटा जो करने गद्सक्राइब टॉन कायर को घरने कम लसे की पंब्टाइब शा의 है नहीं है वो है जैक करेंगे फिर विर्ए आप से बोजेशंब पूचुन आप जो बता रहे हो ना वह लीके चेक करने का प्रेशेट डालते नहीं है आप बताओ क्या करते हैं बताओ अगर उसकी फंपिंग लोग उपित और बंद करने के बाद बंद करने के बाद क्या करेंगे आगे बंद करने बाद उसका में डाउन आएगा और और यह सक्षेट लाइन से वापस अगर पंपिंग लो होगी तो फिर आम क्या करेंगे उसके बाद अच्छा यह प्रोब्लम का बात ही है तो यह तो उसका वेल निकल लाता है या मतलब की कंप्रेसर जाम हो जाता है तो चला बहुत बढ़े आपने से एक कोर्स किया ना अच्छा आप से पूस्ता हूँ आप ते विंडों एक की पांच पर यह वारेंग रहे होंगी पांच पर्गार कि यह दो है बिना पीजिवी के तीन पीजिविके तीक है इस पुरेट एक तीन वायरें नुए प्रिंटेट सर्किट बोर्ड यह फूल फोब हो इसकी पीसी भी उसका काम यह होता है कि इनपूर्ट सप्लाई लेके सभी पार्टों को सप्लाई देना होता है इसकी बहुत बढ़िया अच्छा अधा सही बताया और है अधर मालो हमारा इसी चल नहीं रहा विंडों यहां वो डैड़ फड़ा हुआ है जीरो कर दो गया वो कस्मर कह रहा है कि आप आओ देखो क्या होगा हमारे कि चल रहा था कि आज क्या आगो डैड हो गया उसनमें आप उसके बाद जब सप्लाई मिल रही है तो मुसका रिले चेक करेंगे और उसके बाद उसमें भी जा रही तो ट्रांसफार्मर चेक करेंगे सब्सके बाद हमारा आगे मतलब की अगर नहीं नहीं जा रही सब्लाई तो हम PCV को चेंज भी करेंगे अगर आगे सब्लाई जा रही ह सब कुछ हमारा यहां तक प्रॉलम होती है या तो पीसिटर करेंगे या तो उसको चेंज करेंगे या तो इसको प्रपेर करवाएं यह आप कहने चाफ़ाइब बहुत बढ़ी जैसे का मिनाम बोला आप ट्रांसफारमर क्या होता है जो कि इसमें रहे हो तो मतलब कि है वोडर से लेकर टान बोल्टेज में उसे प्राइड करता है पीसिपी को बहुत बढ़ी हाँ अच्छा बताया आप ने श्टेप डाउन ट्रांस वर्म वह बढ़ीगा वो कहते हैं कि बच्चों को जिन पर उमीद नहीं होती वह बंदा घ्रंग के लिखाता है आप पर हमें यह उमीद नहीं थी आप सच्छे आपको मुझे बोल रहा हूं सब्सक्राइब आपके सामने इसे हम बीजिंग करते हैं इसके साइथ लगा के ब्रीजिंग करते हैं आज कर दिख रहा होगा है हर साल के अंदर का न्यूज आती है कि फ्लाने जेगा में इसी फट गया ब्लास्ट हो गया यह वहाँ पर फट गया इसके पुझे क्या कहना चाहोगा एसी को फटते हैं गलती टेक्नीशन की होती है दरहसल उसमें गैस निकलने बाद उसमें बाहर की हवा प्रवेस्ट करती है उसके बाद एसी टेक्नीशन पता नहीं लगा पाते तो उसे चालू कर देते हैं तो उसक हुआ है है जो बढ़िया बताया आपने और आपको मारू लीकेंट मिली एक इसी काथ टोपिक है लीकेंट मिली लीकिन मिलें अगला स्टाप का करो गया अब ईसके बाद सिर्वरीजिंग करेंगे उसके बगल या और भगल ना जए और मतलब समान को नुक्सान न पहुंचे और और सर खुद को भी बचाव रखना है कि मतलब की जलना जाए हाथ पर ठीक है और कुछ इसके लावा जो में स्टेप अब हो बताओ कि भीसिंग करते हैं कि न किरान लेकर का अब है करें फिरीजिंग कार दो जूसरे दो चीप पहले अना था था इस्टब सबसे पहले यह सबसे पहले अना था सबसे पहले आ चलो जी एक वर्ड आपने सीखा होगा तो घॉंपडाउन करना तो उसमें यह होता है डिस्चार्ज लाइन टाने को परी सरिकल में थे ईए हैं डैस भूमने बाद भी चार्ज लाइन तो फेले हम बंद करते हैं उसके बाद 2-3 विनिट तब सब्सक्राइब नुद में दूंद झाओ उसके बाद साइब लाइन के ओल्प को हम बंद कर देंगे उसके बाद यह दिखेंगी किन फे एक माइनस तक में दोने इसका नाम क्या स्कार इसका नाम सर्क्लेंप्र मेटर है इसे टॉंक टेस्टर बोलते हैं जिसंगर पूछते हैं पार्ट है जिसे आंद क्या थे इसका क्या नाम जानते हो गया उसको क्यों लगाया हुए एज़िए उसका काम होता है कि हाई प्रेशर को लोड प्रेशर में तक नहीं होगा तो क्या के लावा अरफ थंडी नहीं होगे यह अगब प्रेशर लोग नहीं हो तो लो नहीं है तो वो कर्तिक होना है क्या प्लेट चलो ठीक है ठीक है तो होब करता को वीडियो अच्छी लगी होगी थैंक यू सो मच